क्या आपका बजट भी बहुत ही लिमिटेड है और आप एक लिमिटेड बजट के अंदर में आप एक ऐसा PC build करना चाहते हो जिसमें जो है जी टी ए फाइव जैसे गेम आप खेल सको, कोडिंग कर सको, प्रोग्रामिंग कर सको, ऑनलाइन क्लासेस, ऑनलाइन टीचिंग और ऑफिस वाले जितने भी काम है सब कर सको, और आप चाहते हो कि मैं बहुत ही कम पैसे खर्च करूं और एक ऐसा PC build मैं करूं जो कि इन फ्यूचर में अपग्रेड भी उसमें कर सकूं, तो फिर इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको जो है best PC build under 25,000 के बारे में बताएंगे। आप चाहो तो ऑनलाइन आप अमेजोन से भी खरीद सकते हो, सभी का लिंक मैं नीचे में दे दूंगा, या अगर आप चाहते हो कि हम आपको जो है PC build करके पूरा तैयार करके आपके घर तक पहुंचा दें, वो भी हमारी टीम कर देगी। आपको जो है कैश ऑन डिलीवरी ऑप्शन के साथ हम आपको जो है ये फैसिलिटी आपको ऑफर करते हैं और मार्केट से बहुत ही कम प्राइस में हम आपको जो है आपके लिए PC build करके हम आपको दे देंगे। मेरी टीम का नंबर आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप डायरेक्ट कॉल करके वहां से जो है PC build कर सकते हो और अच्छा खासा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, आप देख लेना। अब चलिए जान लेते हैं कि अगर आप जो है पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर में PC build करना चाहते हो तो कौन कौन सी चीज़ आपको लेना चाहिए, कैसे कैसे कॉन्फ़िगरेशन लेना चाहिए जिससे कि जाके इन फ्यूचर आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब देखो, सबसे पहले बात कर लेते हैं Processor की। तो इस PC build के लिए हमने जो Processor लिया है वो है Ryzen की तरफ से आने वाला 3200G और ये प्राइस की बात करोगे तो ये आपको सात हज़ार छः सौ रुपये के आसपास में आपको आ जाएगा, लेकिन अगर आप हमसे लेते हो तो इससे भी कम प्राइस में हम आपको दे देंगे। अब जान लो कि भाई ये वाला Processor आपको क्यों लेना चाहिए, क्योंकि सबसे पहला बात देखो, इस Processor में आपको कोई भी ग्राफिक कार्ड लगाने का जरूरत नहीं पड़ता। जी हाँ, ग्राफिक कार्ड लगाने का जरूरत नहीं पड़ता, बिना ग्राफिक कार्ड के आपका जो है जी टी ए फाइव जैसी गेम आप खेल पाओगे और नॉर्मल जितने भी काम है सारे आप कर पाओगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। अगर आप जो है Ryzen 3200G की Processor की बात करोगे तो इसमें AMD Radeon Vega 8 का ग्राफिक इसमें दिया गया है, बेस क्लॉक इसमें 3.6 गीगाहर्ट्ज का दिया गया है, मैक्स बूस्ट क्लॉक आपको अप टू 4 गीगाहर्ट्ज तक का मिल जाएगा और इसमें आपको जो है 2933 मेगाहर्ट्ज तक का रैम इसमें सपोर्ट करता है। ये Processor अपने आपको रन करने के लिए सिर्फ 65 वॉट अपना पावर कंज्यूम करता है और इस Processor के साथ आपको जो है फैन भी आपको मिल जाता है और इस Processor में आपको जो है 3 साल की वारंटी आपको मिलती है। अब जान लेते हैं कि आपको जो है Motherboard आपको कौन से लेना है। तो Motherboard के लिए देखो हमने Gigabyte की तरफ से आने वाला बी फोर फिफ्टी वाला Motherboard लिया है। प्राइस की बात करोगे तो ये सात हज़ार छः सौ रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा। अब देखो, अब इससे नीचे वाला ए थ्री ट्वेंटी वाला भी Motherboard आता है, वो भी हम ले सकते थे। अगर वो लोगे तो आपको जो है कुछ पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये का सस्ता आपको मिल जाएगा। लेकिन देखो ये वाला Motherboard लेने का फ़ायदा ये है कि इसमें आप जो है ना इन फ्यूचर रैम को भी अपग्रेड कर सकते हो, यानी कि इसमें 4 रैम स्लॉट आपको देखने को मिल जाएगा और इसके साथ साथ आपको जो है अच्छा वाला M dot two N V M E का भी स्लॉट आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। तो इन फ्यूचर जो लोग को अपग्रेड करने के ऑप्शन के साथ लेना चाहिए या फिर जो लोग भी PC build कर रहे हैं तो उनको जो है बी फोर फिफ्टी वाले Motherboard के साथ ही जाना चाहिए, ताकि इन फ्यूचर आपको जो है अपग्रेड करने में कोई भी परेशानी आपको ना हो। Gigabyte की तरफ से आने वाला बी फोर फिफ्टी जो Motherboard है उसमें आपको जो है 4 रैम स्लॉट मिलते हैं। इसमें फोर के का डिस्प्ले भी सपोर्ट करता है। इसके साथ इसमें आपको H D M I, D Y D port जैसे मल्टीपल पोर्ट्स भी आपको देखने को मिलेगा और इसके साथ ही इसमें आपको जो है ultra fast P C I gen three M dot two N V M E का भी स्लॉट आपको देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही इस Motherboard में आपको जो है हाई क्वालिटी ऑडियो कैपेसिटर का यूज़ किया गया है, audio noise guard with L E D का फंक्शन इसमें दिया गया है और इसके साथ ही इस Motherboard में आप जो है R G B L E D strip light भी कनेक्ट आप कर सकते हो।
अब जान लेते हैं कि आपको जो है रैम आपको कौन सा लगाना है। तो देखो रैम के लिए हमने जो है XPG ADATA की तरफ से आने वाला एट जी बी वाला रैम लगाया है। आप चाहो तो एट प्लस एट जी बी भी लगा सकते हो, लेकिन जैसे कि हमारा बजट बहुत ही लिमिटेड है, पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर में हमको पीसी बिल्ड करना है, तो एट जी बी का रैम आपके लिए जो है ठीक ठाक है। आप जो है आपका सारा काम आपको करा देगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन अगर आपका बजट थोड़ा और अलाउ करता है, इन दो हज़ार रुपये और बढ़ा सकते हो, तो eight plus eight sixteen G B का रैम लगाओ, वो आपके लिए बेहतर है। या फिर अभी एट जी बी का लगा लो, कुछ दिन के बाद और एक एट जी बी का लगा लेना, वो भी ऑप्शन आपके पास है, ठीक है। अब देखो ये वाला जो है रैम आपको क्यों लेना चाहिए, क्योंकि प्राइस के अकॉर्डिंग परफॉर्मेंस की बात करोगे ना तो सबसे कम प्राइस में सबसे अच्छा परफॉर्मेंस आपको जो है XPG ADATA वाला रैम ही आपको देगा। प्राइस की बात करोगे तो ये आपको दो हज़ार रुपये के आसपास में ये आपको मिल जाता है। XPG ADATA की तरफ से जो आने वाला जो रैम है, इसमें आपको जो है दस साल की वारंटी मिलती है और एक बजट सेगमेंट के अंदर में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको ये निकाल के देता है। इसके साथ ही इसमें आपको जो है टॉप क्वालिटी का चिप इसमें दिया गया है, ताकि लॉन्ग रन में भी इसको यूज़ करोगे ना बहुत सालों तक तो भी आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। परफॉर्मेंस आपको जो है एक जैसा आपको मिलता रहेगा। अब जान लेते हैं कि आपको Storage के लिए क्या यूज़ करना है। तो देखो Storage के लिए ना बजट सेगमेंट के अंदर में बहुत सारे लोग को देखना आप जो है हार्ड डिस्क ड्राइव यूज़ कर लेते हैं। तो हार्ड डिस्क ड्राइव आप यूज़ मत करना, वो आपके पीसी को और भी स्लो कर देगा और वो बहुत ही पुराना टेक्नोलॉजी है। आपको कम से कम SSD के साथ जाना है और वो भी फाइव हंड्रेड जी बी वाले SSD के साथ। तो हमने इसमें जो है Crucial की तरफ से आने वाला फाइव हंड्रेड जी बी वाला SSD लिया है, जो कि मोर देन इनफ है, जिसमें आप जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम भरोगे या फिर जो भी गेमिंग करोगे या जितने भी सॉफ्टवेयर भरोगे तो आपका अच्छा खासा स्पेस आपका बच जाएगा। इसके साथ ही बहुत सारे लोग two hundred fifty six G B वाले SSD के साथ जाते हैं, वो वाला मत लेना क्योंकि वो इन फ्यूचर जाके आपको जो है Storage का बहुत ही प्रॉब्लम आ जाएगा। अगर आप जो है इस SSD की बात करोगे प्राइस की, तो ये आपको दो हज़ार दो सौ रुपये के आसपास में आपको मिल जाएगा और ये नॉर्मल किसी हार्ड डिस्क ड्राइव के मुकाबले आपको तीन से चार गुना फास्ट स्पीड आपको ये निकाल कर देगा। और इसके साथ ही इस SSD में भी आपको जो है तीन साल की वारंटी आपको मिल जाती है। अब जान लो कि आपको जो है Power Supply यूनिट आपको जो है कौन सा यूज़ करना है। तो हमने इस PC build के लिए Gigabyte की तरफ से आने वाला 450 वाट का Power Supply यूनिट का यूज़ किया है, जो कि 80 प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड ये Power Supply यूनिट है, यानी कि क्वालिटी के मामले में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और इसमें आप जो है ईजिली आप ये पीसी को बिल्डअप कर सकते हो, या फिर इन फ्यूचर अगर आप ग्राफिक कार्ड भी लगाना चाहते हो ना तो भी आपका ये power supply unit easily handle कर लेगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। Gigabyte की तरफ से आने वाला ये Power Supply यूनिट में आपको जो है 80 प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड आपको ये Power Supply यूनिट आपको मिल जाता है। इसमें 120 mm का साइलेंट हाइड्रोलिक बेयरिंग वाला फैन लगा हुआ है, जिससे कि आपका नॉइज एकदम ना के बराबर होगा। इसमें जो है अच्छे खासे आपको जो है फ्लैट केबल आपको देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही इस Power Supply यूनिट में जितने भी प्रोटेक्शन है सारे के सारे प्रोटेक्शन आपको देखने को इसमें मिल जाएगा। और इस Power Supply यूनिट में भी आपको जो है तीन साल की वारंटी आपको मिल जाती है। अब इसके बाद बात करते हैं कि कीबोर्ड और माउस की। तो आपको सात सौ रुपये के आसपास में आपको जो है डेल की तरफ से कॉम्बो पैक आपको मिल जाता है, उसका भी लिंक मैं नीचे में दे दूंगा। और कैबिनेट की बात करें तो RGB cabinet भी मिलता है, जो कि आप अपने पसंद के अनुसार आप कोई भी आप ले सकते हो, जो कि पच्चीस सौ रुपये के आसपास में आपको मिल जाएगा। तो अगर ओवरऑल ये जितने भी प्राइस मैंने बताया ना, इसको अगर आप कैलकुलेट करोगे तो पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर में आपका PC build हो जाएगा। लेकिन अगर आप डायरेक्ट आप हमसे PC build कराते हो तो इससे भी कम प्राइस में हम आपको जो है PC build करके दे देंगे, वो भी कैश ऑन डिलीवरी ऑप्शन के साथ। तो फिर अगर आपको जो है ऐसे ही न्यू PC Build या फिर न्यू लैपटॉप के रिगार्डिंग वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चलिए मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ।